Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 15 November के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks की लिस्ट, जिनके अंदर आपको मैं बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, क्यों करनी है और आपका टारगेट क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होने वाला है। तो पूरा वीडियो देखना है। और आपसे एक और रिक्वेस्ट है, क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, तो आपको किसी भी प्रकार का ट्रेड इनिशिएट करने से पहले आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको कोई भी ट्रेड है वो प्लान करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिल जाती है। आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में सवाल कर सकते हो, डिस्कशन कर सकते हो, उनके लेवल्स भी आपको जरूर से जरूर मिलने वाले हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पे जो Intraday ट्रेड है उनकी Stocks की लिस्ट के ऊपर। तो जो सबसे पहला स्टॉक हमने चुना है वो है कमिंस इंडिया। ठीक है, कमिंस इंडिया को यहाँ पे आप देख पाओगे कि ये जो यहाँ पे एक बियरिश चैनल बना हुआ था, ठीक है, बियरिश चैनल बना हुआ था, उसका ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट के बाद में इसने रिटेस्टिंग कर ली है और आज Intraday के अंदर भी ये थोड़ा सा नीचे आ गया था और वापस रिकवर करके ऊपर चला गया है। ठीक है, तो जैसे ही इस कैंडल का जो ग्रीन कैंडल बनी हुई है इसका डे हाई ब्रेक होगा, ठीक है, तो डे हाई यहाँ पे 1782 के ऊपर ब्रेक होगा तो आपको एंट्री कर लेनी है। 1799 पहला टारगेट होना चाहिए और 1814 यहाँ पे आपका दूसरा टारगेट होना चाहिए। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 1774 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फर्स्ट नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो सेकंड नंबर का स्टॉक है वो है हमारा वोकहार्ट फार्मा। ठीक है, वोकहार्ट, इसके अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे बहुत बेहतरीन एक चैनल बना हुआ था, ये रेंज बनी हुई थी, रेक्टेंगल बना हुआ था, इसका ब्रेकआउट हुआ है और ये काफी अपसाइड दे सकता है। इसका वीकली चार्ट अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ तो अभी आप देखोगे कि यहाँ पे ये इस प्रकार का इसने कंसोलिडेशन किया है। ये आप इसको देख सकते हो कि ये inverted head and shoulder pattern भी ब्रेकआउट दे चुका है। इसको आप देखोगे तो यहाँ पे अपसाइड में ये काफी अच्छी मूवमेंट दे सकता है। तो इसके अंदर आपको अगर ये ग्रीन कैंडल जो आज वाली बनी है इसका डे हाई ब्रेक होता है जो कि 288 के ऊपर होगा, तो आपको एंट्री कर लेनी है। 291 का पहला टारगेट, 294 आपका दूसरा टारगेट होना चाहिए। बड़ी इसके अंदर स्विंग ट्रेड भी इनिशिएट कर सकते हो। स्टॉप लॉस इसके अंदर 283 के ऊपर लगा के रखना है। इसके बाद में जो यहाँ पे थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है BSE, Bombay stock exchange. इसके अंदर लगातार तेजी बनी हुई है, बहुत सारे लोग हैं इसके अंदर लेफ्ट आउट फीलिंग कर रहे हैं। अभी इसके अंदर और तेजी बनने वाली है क्योंकि यहाँ पे डीमैट अकाउंट बहुत सारे बन रहे हैं और जो बीएसई है वो लगातार अपने जो ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो बैंकेक्स के हैं वो शुरू किए हैं, इनकी एक्सपायरी थोड़ी चेंज हो चुकी है, तो यहाँ पे इसके अंदर वॉल्यूम बहुत इंक्रीज हो रहे हैं। तो यहाँ पे अभी भी और तेजी है बाकी इसके अंदर। तो डे हाई निकलता है जो कि 50 के ऊपर निकलेगा तो आपको एंट्री कर लेनी है। 2380 का पहला टारगेट, 2400 का दूसरा टारगेट, स्टॉप लॉस इसके अंदर 2315 के ऊपर लगा के रखना है। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है इंडियन बैंक। इंडियन बैंक के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे भी ये जो ट्रेंड लाइन थी इसका ब्रेकआउट हुआ, अपर साइड में ये हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस था, इसका भी ब्रेकआउट हो चुका है। तो अप साइड में अभी सेकंड यहाँ पे अगर हम फीवो का यहाँ से यहाँ तक का एक रिट्रेसमेंट लगाते हैं तो यहाँ पे 161.8% का एक टारगेट मिलेगा, या फिर वो यहाँ पे 161.8% कोई यहाँ पे इस स्टॉक का प्राइस नहीं है, ये फीवो का एक परसेंटेज रेशियो है, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसका जो नेक्स्ट टारगेट है मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पे आप एंट्री करते हो 451 के लेवल के ऊपर, तो आपको यहाँ पे 455 का पहला टारगेट, 460 का दूसरा टारगेट और यहाँ पे स्टॉप लॉस 445 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में पीएसयू सेक्टर का एक बैंक है महाराष्ट्र बैंक, ठीक है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र। इसके अंदर भी यहाँ पे सपोर्ट एरिया लिया, सपोर्ट एरिया में इसने यहाँ पे एक बार दो बार सपोर्ट लिया है, रेंज बनाकर के अपर साइड में गया है, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूएशन पैटर्न होता है, ये जो वेव है इसका कंटिन्यूएशन पैटर्न है, यहाँ पे करेक्शन कंप्लीट कर चुका है लगभग, तो यहाँ से अपसाइड बन सकती है। इसके अंदर डे हाई निकलता है इस ग्रीन कैंडल का, तो आपको इसके अंदर 46.5 के ऊपर आपको एंट्री कर लेनी है। इस, इसके अंदर जो टारगेट है 47.5 का पहला टारगेट रखना है, 48.5 का दूसरा टारगेट रखना है, स्टॉप लॉस इसके अंदर 45.80 के ऊपर लगा के रखना है, ठीक है। तो ये हमारा फोर, फिफ्थ नंबर का स्टॉक हो गया और ये वीडियो भी कंप्लीट हो गया है जिसके अंदर आपको मैंने 5 Stocks बताए हैं जिनके अंदर आपको Intraday के यहाँ पे ट्रेड है वो प्लान करना है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.